Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, Goddajharnews में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं झारखंड के सभी जिलों की मुख्य बड़ी खबरों को। खबर है झारखंड के देवघर से। अवैध शराब बनाने के कारोबार का खुलासा किया गया है। देवघर में छापेमारी के दौरान पांच लोग फरार, नकली शराब और स्टिकर भी बरामद किए गए हैं। उत्पाद विभाग ने रविवार की देर रात देवीपुर थाना क्षेत्र के हथुयारी गांव में पहाड़ से अवैध शराब बनाने के कारोबार का भंडाफोड़ किया। उत्पाद विभाग की टीम ने इस कार्रवाई के दौरान अवैध शराब बनाने में शामिल पांच लोगों पर एफआईआर दर्ज किया गया है। हालांकि मौके से सभी फरार हो गए। साथ ही मौके से आरएस और आईबी ब्रांड के नकली स्टिकर समेत शराब बनाने का सामान जब्त किया गया है। खबर है झारखंड के दुमका से। मुख्यमंत्री के भाई बसंत सोरेन का बड़ा बयान आया है। कहा कि खाने की मनाही नहीं है, लेकिन ऐसे घर से मत खाइए जिसको खुद के लिए खाने का नहीं है। दुमका के विधायक और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन ने सोमवार को अपने विधानसभा क्षेत्र के मसलिया प्रखंड में आयोजित विकास उत्सव मेले को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रखंड के निचले स्तर के कर्मचारी हर काम के लिए बड़ी जोर पैसे की डिमांड करते हैं। यहां पर प्रखंड के पदाधिकारी भी मौजूद हैं, बुरा नहीं मानिएगा, लेकिन आप सभी को सजग रहने की जरूरत है। बसंत सोरेन ने कहा कि मैं उन कर्मचारियों को बता देना चाहता हूं, या तो आप लोग सुधर जाइए, नहीं तो सभी लोग मुझे जानते हैं कैसे सुधारना है। बसंत ने कहा कि खाने की मनाही नहीं है, लेकिन ऐसे घर से मत खाइए जिसको खुद के लिए खाने का नहीं है। बसंत सोरेन ने उपस्थित ग्रामीणों से आह्वान किया कि कोई अगर आपसे ऐसी डिमांड करता है तो आप सीधे मुझसे शिकायत करें, एक्शन का क्या लेना है मैं जानता हूं। उन्होंने कहा कि एक एक लोगों के पास मेरा मोबाइल नंबर है, ग्रामीण सीधे मुझसे कंप्लेन कर सकते हैं, एक्शन लेना मेरा काम है। बसंत की इन बातों को सुनकर वहां मौजूद ग्रामीण लगातार तालियां बजाते रहे। खबर है झारखंड के रांची से। सरना धर्म कोड को लेकर दिल्ली में 27 और 28 फरवरी को सरना धर्म महारैली होगी। ऐतिहासिक जतरा खूंटा शक्ति स्थल में हुई बैठक। सरना धर्म कोड मांग को लेकर केंद्र सरकार से मांग तेज करने को लेकर ऐतिहासिक जतरा खूंटा शक्ति स्थल भवन में बैठक हुई। बैठक में राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान के बैनर तले कई संगठन शामिल हुए। बैठक की अध्यक्षता करते हुए सरना धर्म ग्रुप बंधन तीगा ने कहा कि सरना धर्म को ईसाई मुस्लिम से कोई खतरा नहीं है, खतरा वैसे लोगों से है जो सरना धर्म को हिंदूकरण कर दिए हैं। सोनिया और राहुल गांधी के साथ मिलकर मंत्री और निगम बोर्ड की गुत्थी सुलझाने में जुटे हेमंत सरकार।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को दिल्ली में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और राहुल गांधी से मुलाकात की। कांग्रेस आलाकमान से मुख्यमंत्री की मुलाकात के बाद झारखंड के राजनीतिक गलियारों में कैबिनेट विस्तार की चर्चा एक बार फिर तेज हो गई है। इसके साथ ही मुलाकात के दौरान बोर्ड और निगम के खाली पदों की नियुक्ति पर भी गुत्थी सुलझाने के आसार हैं। हेमंत सोरेन रविवार शाम को दिल्ली पहुंचे थे। अब मंगलवार को वे रांची लौटेंगे, यानी कि आज ही रांची लौटाएंगे। झारखंड में पूर्वा हवा से दो दिनों तक ठंड से देगी राहत, 22 जनवरी से पछुआ फिर बढ़ाएगी ठंड। सोमवार की सुबह आठ बजे रांची का न्यूनतम तापमान 9.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। पिछले तीन दिनों तक न्यूनतम तापमान में गिरावट के बाद ये अब तक की सबसे अधिक वृद्धि है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के मुताबिक अगले तीन दिनों तक रांची के न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि निचले स्तर पर हवा में बदलाव के कारण तापमान में बढ़ोतरी हो रही है। इस दौरान आंशिक बादल भी रहेंगे। उन्होंने बताया कि अगले दो दिनों तक रांची में पूर्वा हवा बहेगी, इसके कारण न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी होगी। वहीं बताया गया कि दो दिन बाद अब हवा एक बार फिर उत्तरी पश्चिम की ओर हो जाएगी, जो न्यूनतम तापमान में गिरावट आएगी। वहीं राज्य भर के मौसम की बात करें तो पिछले 24 घंटे में राज्य के उच्चतम तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। अधिकतम तापमान सबसे अधिक जमशेदपुर का 25 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य तापमान से एक दशमलव छह डिग्री सेल्सियस कम है। वहीं डाल्टनगंज का 2.8 डिग्री सेल्सियस कम होकर 22.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। सबसे ठंडा चाईबासा रहा, यहां का न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो सामान्य से 3.9 डिग्री सेल्सियस कम है। खबर है झारखंड के जमशेदपुर से। जमशेदपुर में एक लाख बयालीस हजार रुपये की साइबर ठगी की गई है। बैंक का आधिकारिक बताकर किया था कॉल। बिष्टुपुर थाना अंतर्गत रामदास भट्टा में रहने वाले शेखर राव से साइबर ठगों ने एक लाख बयालीस हजार रुपये की ठगी कर ली है। पीड़ित ने बिष्टुपुर थाना में अज्ञात के खिलाफ केस दर्ज कराया है। एफआईआर दर्ज कर पुलिस मामले की जांच कर रही है। पीड़ित ने पुलिस को बताया है कि 15 जनवरी को उसे एक नंबर से कॉल आया था। कॉल करने वाले ने खुद को बैंक का अधिकारी बताया। उसके द्वारा कहा गया कि उसके क्रेडिट कार्ड का सीपीपी एक्टिवेट हो गया है। सीपीपी डीएक्टिवेट कराने के नाम पर ठग ने उनसे ठगी की। उनसे ओटीपी मांगा गया। ओटीपी देने पर उनके खाते से एक लाख बयालीस हजार अवैध निकासी हो गई। थाना प्रभारी विष्णु प्रसाद रावत ने बताया, पुलिस मामले की जांच कर रही है। खबर है झारखंड के गोड्डा से। गोड्डा जिला में इस बार जहां खरीफ का अच्छा उत्पादन है, वहीं दूसरी ओर रबी की भी खेती अब तक बेहतर रही है। रबी फसल में जो लगना था, लगभग सभी फसल की बुआई 90 प्रतिशत के आसपास हुई है।
विभाग की मिली जानकारी के अनुसार जिला में रबी की खेती मुख्य रूप से गेहूं, चना, सरसों व अन्य दलहन फसल होती है, लेकिन इस बार लगभग सभी फसल बेहतर स्थिति में है। विभाग के मिली जानकारी के अनुसार जिला में इस बार रबी मौसम में तेरह हजार पाँच सौ हेक्टेयर भूमि में गेहूं की खेती का लक्ष्य रखा गया था, जिसका अब तक 90 प्रतिशत रोपनी का कार्य पूरा हो चुका है। वहीं दूसरी ओर इस बार सरसों की खेती बेहतर हुई है। सरसों के लिए तेईस हजार पाँच सौ हेक्टेयर भूमि पर सरसों फसल के आच्छादन का लक्ष्य रखा गया था, जिसका अनुपात में 101 प्रतिशत रोपनी का कार्य पूरा हो गया है। वहीं पर गोड्डा शहर वासियों के लिए अच्छी खबर है, अगले माह से शहरी आबादी को सुंदर डैम का मीठा पानी मिलने लगेगा। जिला मुख्यालय में बीते कई दशक से गंभीर पेयजल संकट झेल रहे शहरी उपभोक्ताओं की मुश्किलें खत्म होने जा रही है। फरवरी माह से शहरी, शहरी जलापूर्ति परियोजना को चालू कर दिया जाएगा। एक अरब रुपये से अधिक राशि वाली शहरी जलापूर्ति परियोजना का काम कर रहे एजेंसी जुडको ने सोमवार को इस आशय की जानकारी दी। खबर है झारखंड के साहिबगंज से, कमजोर छात्रों के लिए करें विशेष कक्षा की व्यवस्था। साहिबगंज के दो दिवसीय दौरे पर साहिबगंज कॉलेज आई कुलपति प्रोफेसर सोना झरिया मिंज ने सोमवार की सुबह महाविद्यालय का निरीक्षण किया। उन्होंने कहा कि विभाग अध्यक्ष, शिक्षक व छात्रों से अलग अलग शैक्षणिक वातावरण बनाएं, कॉलेज की समस्या का समाधान हो, परीक्षा अन्य गलतियों में सुधार हो, छात्राओं को कम से कम परेशानी हो आदि विषयों पर कुलपति ने बैठक की। कहा कि शैक्षणिक रूप से पिछड़े छात्रों के लिए विशेष कक्षा की व्यवस्था करें। कुलपति ने कहा कि छात्र छात्राएं किसी कारण पाठ्यक्रम एवं पठन पाठन में पीछे रह जाते हैं, ग्रामीण क्षेत्रों से आते हैं, उसके लिए अतिरिक्त कक्षा विषयवार चलाकर आगे लाने की जरूरत है। वहीं पर साहिबगंज के सिद्धू कानू विश्वविद्यालय की कुलपति डॉक्टर सोना झरिया मिंज ने सोमवार को साहिबगंज कॉलेज में पौधारोपण किया। इसके बाद बताया कि साहिबगंज कॉलेज में नियमित रूप से कक्षाएं नहीं होती है, कोविड के कारण भी बंद है। कॉलेज में अब विधिवत तरीके से प्लान कर कक्षा की जाएगी। खबर है झारखंड के पाकुड़ से। पाकुड़ जिला में अभी भी जिले के कई अधिकारी 2019 के पहले की मानसिकता से काम कर रहे हैं, उन्हें इस मानसिकता से बाहर निकलना होगा। झामुमो के कार्यकर्ता जब गरीबों की समस्या लेकर जाए तो उसका प्राथमिकता के साथ समाधान करें। जनता की बात नहीं सुनने वाले अधिकारी यदि अपनी मानसिकता नहीं बदलेंगे तो उन्हें बदल दिया जाएगा। सरकार ऐसे अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई करेगी। यह बातें राजमहल लोकसभा क्षेत्र के सांसद विजय हांसदा ने सोमवार को गोकुलपुर आम बागान में झामुमो कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कही। सांसद ने कहा कि क्षेत्र भ्रमण के दौरान उन्हें कार्यकर्ताओं ने कई अधिकारियों की शिकायत की है। हेमंत सरकार में ऐसा नहीं चलेगा। सांसद ने कहा कि वे जनता की समस्या को सुने, उसका प्रखंड व पंचायत स्तर पर निदान करें। वहां जिस समस्या का निदान नहीं हो रहा उसे जिला कमेटी के पास रखें। सरकार की कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी लोगों को दे। आज भी ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को जनहित की योजनाओं की जानकारी नहीं है, उन्हें कई योजनाओं की जानकारी कार्यकर्ताओं को दी। कार्यक्रम के दौरान कई नेताओं और कार्यकर्ताओं ने सांसद के समक्ष अधिकारियों और थानेदारों की शिकायत की।
खबर है झारखंड के गढ़वा से। गढ़वा के पांच युवाओं को सीएम हेमंत ने किया सम्मानित। श्री सोरेन ने कहा कि जिस लक्ष्य के साथ हम चुनाव लड़े थे, कोरोना के कारण वह प्रभावित हुआ है, लेकिन इस वर्ष युवाओं के लिए किए हुए वादों को पूरा करने का काम करेंगे। बैठक के उपरांत गढ़वा जिला के सर्वश्रेष्ठ पांच IT cell कार्यकर्ताओं को उपहार देकर सम्मानित किया तथा युवाओं को कहा कि तकनीकी व सोशल मीडिया के माध्यम से अपने क्षेत्र में पार्टी के विचार, सिद्धांत व कार्यों को जन जन तक पहुंचाने का काम करें। सम्मानित होने वालों में जिला प्रवक्ता धीरज दुबे, नगर कमेटी सचिव प्रियम सिंह, उपाध्यक्ष नवीन तिवारी, सोशल मीडिया प्रभारी दिलीप गुप्ता एवं सद्दाम हुसैन का नाम शामिल है। खबर है झारखंड के खूंटी से। अपने बच्चों को शिक्षित करें आदिवासी समाज। संविधान द्वारा प्रदत्त संवैधानिक लाभ लेने के लिए आदिवासियों को जागरूक और शिक्षित बनना होगा। यह बातें जनजातीय मामले के केंद्रीय मंत्री सह स्थानीय सांसद अर्जुन मुंडा ने कही। वे सोमवार को खूंटी प्रखंड के आदिवासी बाहुल्य गांव में आयोजित टिशू मेला में बतौर मुख्य अतिथि ग्रामीणों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने वर्तमान परिवेश में शिक्षा की महत्ता पर प्रकाश डालते हुए कहा कि शिक्षा के बिना विकास की परिकल्पना नहीं की जा सकती है।
इसके साथ ही आज के समाचारों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।